आईपीएल टी ट्वेंटी में आज मुकाबला है दो पावर हाउस मुंबई इंडियंस और केकेआर के बीच। अगर दोनों टीमों की तुलना की जाए तो मुंबई इंडियंस केकेआर पे कहीं ज़्यादा भारी पड़ती हुई दिख रही है। पॉइंट्स टेबल पे मुंबई इंडियंस जहां नंबर एक पे है तो वहीं केकेआर नंबर चार पर खड़ी है। मुंबई इंडियंस की पहले मैं बात करूं तो मुंबई इंडियंस में मुझे कोई भी कमजोरी दिखाई नहीं दे रही है। मुंबई इंडियंस अपने पिछले चार मुकाबले जीत चुकी है और बैटिंग की बात करें तो कप्तान rohit sharma एक ज़बरदस्त फॉर्म को हासिल करते चले जा रहे हैं। वहीं सूर्य कुमार यादव मिडिल ऑर्डर में बेहद शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं। वहीं क्विंटन डिकॉक भी अब बेहद शा, शानदार फॉर्म में लौट चुके हैं और जिस तरह उन्होंने पिछले मैच में दिल्ली के अगेंस्ट जो 50 लगाई थी वो कहीं ना कहीं वो मैच विनिंग इनिंग साबित हुई थी। उसके अलावा देखा जाए तो मुंबई इंडियंस के पास दो पावर हिटर्स हैं जो ज़बरदस्त बैटिंग करते हैं नीचे आके और उनका नाम है हार्दिक पांड्या और पोलार्ड। ये दो ऐसे प्लेयर्स हैं जो कहीं जो कभी भी आके मुकाबले को बदल सकते हैं। वहीं ईशान किशन की बात करूं तो ईशान किशन ने भी अपने को साबित किया है और जिस तरह उन्होंने आरसीबी के अगेंस्ट एक नब्बे रन की पारी जो खेली थी वो दिखा सकती है कि वो, वो दिखा रही है कि, कि उनके अंदर कितना ज़्यादा पोटेंशियल है। वहीं मैं मुंबई इंडियंस की बॉलिंग की बात करूं तो यहाँ भी काफ़ी ज़्यादा डेप्थ मुझे दिखाई देती है। मुंबई इंडियंस के पास तो बुमराह तो हैं ही, साथ में बोल्ट हैं ही, साथ में पैटिंसन भी हैं। ये जो तीनों जब एक साथ गेंदबाजी करते हैं तो किसी भी टीम को मुश्किल में डाल देते हैं। वहीं मुंबई इंडियंस के में मुंबई इंडियंस ने स्पिन डिपार्टमेंट में भी काफ़ी अच्छा है। राहुल चाहर एक ज़बरदस्त लेग स्पिनर साबित हो रहे हैं। वहीं कुणाल पांड्या अब काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस गेंदबाज बन चुके हैं टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। तो मुंबई इंडियंस का जो बैलेंस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। वहीं एक इम्पोर्टेंट पहलू ये भी है कि मुंबई इंडियंस की टीम मुझे सभी टीमों के मुकाबले एक बेहतरीन फील्डिंग साइड भी दिख रही है। वहीं मुंबई इंडियंस के साथ अच्छा पॉइंट ये भी है कि वो टॉस भी काफ़ी ज़्यादा बार जीत रहे हैं। वहीं मैं केकेआर टीम की बात करूं तो केकेआर टीम को जो सबसे बड़ा झटका लगा है वो है सुनील नरेन को। जिस तरह उनको उनको ये बात बोली गई कि हो सकता है उनको उनके एक्शन के चलते वो टूर्नामेंट से बाहर भी हो जाएं। हालांकि अभी इस पर कोई फैसला नहीं हुआ है, लेकिन ये चीज़ें कहीं ना कहीं पूरी टीम पर प्ले करती हैं। टीम काफ़ी ज़्यादा प्रेशर में आ जाती है कि जब आपका एक स्ट्राइक बॉलर के ऊपर इस तरह एलिगेशन लगने शुरू हो जाएं। वहीं मैं बात करूं दूसरे बॉलर्स की अगर केकेआर टीम की तो पैट कमिंस के ऊपर काफ़ी ज़्यादा दबाव है और जब से नरेन नहीं खेल रहे हैं, अगर नरेन ये वाला मैच भी नहीं खेलते हैं तो कमिंस के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर आ जाएगा। वहीं कृष्णा भी मुझे एक अच्छे सपोर्ट बॉलर दिखाई दिए हैं कमिंस के, के साथ। हालांकि अभी उन्होंने ज़्यादा मैचेस नहीं खेले हैं, लेकिन फिर भी उन्हें काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी होगी कमिंस को सपोर्ट करने के लिए। मुझे एक चीज़ ये भी लग रही है कि अगले मुकाबले में केकेआर की टीम कुलदीप यादव को भी उतार सकती है। कुलदीप यादव एक अच्छे इंटरनेशनल प्लेयर हैं, उनके पास अब तीन चार साल का अच्छा अच्छा खासा एक्सपीरियंस भी है। तो केकेआर टीम को यहाँ पर कुलदीप यादव को मौका देना चाहिए अगर वो नरेन को नहीं इस वाले मैच में खिलाते हैं। वहीं मैं बात करूं कि केकेआर टीम की बैटिंग की, तो केकेआर टीम की जो बैटिंग है वो उनके बॉलिंग डिपार्टमेंट के मुकाबले कहीं ज़्यादा बेहतर है। केकेआर टीम को में ओइन मॉर्गन है, dinesh kartik हैं, जो उनको कहीं ना कहीं एक अच्छा एक्सपीरियंस प्रोवाइड करते हैं। वहीं शुभमन शुभमन गिल भी बहुत शानदार फॉर्म में चल रहे हैं और वो कहीं ना कहीं एक हर दो या तीन मैच में एक मैच विनिंग इनिंग तो खेल ही जाते हैं। वहीं मैं बात करूं राहुल त्रिपाठी की, तो मुझे लगता है कि राहुल त्रिपाठी को नीचे ना खिला के अगर उनको ओपनिंग कराया जाए तो वो केकेआर टीम के लिए बहुत बड़ा बोनस साबित हो सकते हैं। तो कुल मिला के ये मुकाबला बेहद रोमांचक हो सकता है। मुंबई इंडियंस के पास अभी विनिंग स्ट्रीक है, केकेआर की टीम थोड़ा स्ट्रगल कर रही है और अपना पिछला मुकाबला भी राजस्थान रॉयल्स से बयासी रनों से वो हारी है। और अब केकेआर टीम को पता है यहाँ से कि अगर उनको क्वालिफाई करना है तो उनको भी अपने कई मैचेस को जीतना पड़ेगा और वो भी अच्छे रन रेट के साथ। तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग यहाँ पर ये मुकाबला देखने को मिल सकता है। अगर मेरी आप माने तो मेरा पैसा तो इस वाले मैच में मुंबई इंडियंस पे लगा है, और लेकिन फिर भी टी ट्वेंटी में कुछ भी कहना खतरे से खाली नहीं होता है, कुछ भी हो सकता है। और जिस दिन जो टीम अच्छा यहाँ पर खेलती है चालीस ओवर तक, वही टीम मुकाबले को जीतती है।